नमस्कार, Nirman IAS में आपका स्वागत है। आज हम The Hindu में प्रकाशित लेख why an industrial policy is crucial पर चर्चा करेंगे। यह आर्टिकल पिछले सप्ताह The Hindu में प्रकाशित लेख पर आधारित है। आइए देखते हैं संदर्भ क्या है। वर्ष 2017 में जीडीपी या सकल घरेलू उत्पाद में विनिर्माण क्षेत्र का योगदान केवल 16% रहा। 1991 में आर्थिक सुधार के बाद यह एक स्थिरता को प्रदर्शित करता है। यह प्रमुख एशियाई अर्थव्यवस्थाओं के विपरीत प्रदर्शन को इंगित करता है। उदाहरण के लिए मलेशिया में जीडीपी में विनिर्माण का हिस्सा 24% तक बढ़ गया और थाईलैंड का हिस्सा 13% से बढ़कर 33% हो गया। दूसरी ओर तीसरी पंचवर्षीय योजना अवधि के अलावा भारत की अर्थव्यवस्था में विनिर्माण अग्रणी क्षेत्र कभी नहीं रहा है। विकास में विनिर्माण का योगदान क्या है, आइए जानते हैं। कोई भी प्रमुख देश विनिर्माण गतिविधियों को बढ़ावा दिए बिना आर्थिक विकास को बनाए रखने में कामयाब नहीं हुआ है। इसका कारण यह है कि उद्योग और विनिर्माण में उत्पादन स्तर कृषि या सेवा क्षेत्र की तुलना में बहुत अधिक है। विनिर्माण आर्थिक विकास का इंजन है क्योंकि यह अर्थव्यवस्था को बड़े पैमाने पर प्रदर्शित करता है, प्रौद्योगिकीय प्रगति का प्रतीक है तथा संपर्कों को बनाए रखता है, जिससे अर्थव्यवस्था में सकारात्मक उछाल का प्रभाव पैदा होता है। अमेरिका और यूरोप में 2008 के संकट के बाद नव उदारवादी नीतियों के पूर्ववर्ती समर्थकों ने मुक्त व्यापार में स्वयं के सिद्धांतों के विपरीत अपने औद्योगिक क्षेत्रों को पुनर्जीवित करने के लिए सरकारी रणनीतिक प्रयासों को शुरू किया। यूरोपीय संघ ने मोटर वाहनों, परिवहन उपकरण उद्योगों, ऊर्जा उद्योगों, रसायनों और कृषि खाद्य उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए विशिष्ट क्षेत्रों की पहचान की। व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन या अंकटाड के अनुसार पिछले एक दशक में 100 से अधिक देशों ने औद्योगिक नीतियों को अपनाया है। हालांकि भारत ने अभी भी कोई स्पष्ट विनिर्माण नीति नहीं है। विदेशी प्रत्यक्ष निवेश बढ़ाने और व्यापारिक गतिविधि को आसान बनाने पर ध्यान केंद्रित करना महत्वपूर्ण हो सकता है, जैसा कि मेक इन इंडिया करता है। परंतु एक औद्योगिक नीति का गठन नहीं होना चिंता का विषय है। यहाँ तक कि नव उदारवादी श्रेणी के अर्थशास्त्री बाजार की विफलता के मामले में सरकारी हस्तक्षेप को स्वीकार करते हैं। मुख्य धारा के अर्थशास्त्री बाजार की विफलता के विशिष्ट उदाहरणों की ओर संकेत करते हैं, जिनके लिए सरकारों द्वारा संचालित औद्योगिक नीतियों की आवश्यकता होती है। पूंजी बाजार में कमियां आमतौर पर सूचना संपर्कों में विषमताओं के परिणाम स्वरूप हैं। अर्थव्यवस्था में पर्याप्त विनिवेश की कमी, फर्म स्तर पर निवेश के संबंध में प्रशिक्षण की जानकारी का अभाव तथा तकनीकी रूप से अन्योन्याश्रित निवेशकों के बीच सूचना और समन्वय की कमी प्रमुख कारक है, जिसकी वजह से भारत में एक व्यापक आर्थिक योजना तंत्र बनाने की आवश्यकता है।
भारत में औद्योगिक नीति की आवश्यकता क्यों है, आइए जानते हैं। पहला, बड़े पैमाने पर पूंजी बाजार में अपूर्णता से बचने के लिए तथा महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्था होने के कारण एक पूरक निवेश समन्वय की आवश्यकता है। उदाहरण के लिए विशाखापट्टनम चेन्नई औद्योगिक गलियारे की परिकल्पना। दूसरा, औद्योगिक प्रशिक्षणों के लिए नीतियों की आवश्यकता है, जैसे औद्योगिक प्रशिक्षण के लिए सब्सिडी देकर, जिसमें हमने खराब प्रदर्शन किया है। वास्तव में औद्योगिक नीति को मानव पूंजी में राज्य के निवेश द्वारा प्रबलित किया गया है। विशेष रूप से अकादमिक के साथ साथ व्यावसायिक प्रशिक्षण के द्वारा अधिकांश पूर्वी एशियाई देशों ने औद्योगिक नीति को संयोजित किया। मानव पूंजी में कमी भारत में ऐतिहासिक रूप से निवेश को आकर्षित करने में एक बड़ी बाधा रही है। तीसरा कारण देखते हैं, 1990 के दशक की बड़ी व्यावसायिक क्रांति के बाद 21वीं सदी में एक विशेष रूप से प्रासंगिक भूमिका के मध्य बड़े विलय और अधिग्रहण के साथ भारत को विदेशी सरकारों के साथ बातचीत में घरेलू कंपनियों के प्रायोजक के रूप में आना चाहिए। 1990 के दशक के बाद चीन की औद्योगिक नीतियों का एक उद्देश्य कंप्यूटर, घरेलू उपकरण, फोन और मेगा फर्म जैसी कंपनियों के विकास का समर्थन करना है। चौथा देखते हैं, औद्योगिक नीति की भूमिका न केवल समन्वयक विफलताओं को रोकना है, बल्कि पूंजी दुर्लभ वातावरण में प्रतिस्पर्धात्मक निवेश से भी बचना है। अतिरिक्त क्षमता की वजह से प्राइसवार होते हैं। फर्मों के दिवालिया होने या निवेश के धीमा होने से कंपनियों के मुनाफे पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। यह दोनों भारत में अक्सर देखने को मिलता है। इससे भी बदतर, भारत की दूरसंचार क्षेत्र में प्राइस वार के मुनाफे को कम कर दिया जाता है। पूर्वी एशियाई देशों ने औद्योगिक नीति की इस भूमिका को सफलतापूर्वक अपनाया है। पांचवी, एक औद्योगिक नीति यह सुनिश्चित कर सकती है कि स्थापित औद्योगिक क्षमता यथासंभव न्यूनतम कुशल पैमाने के आसपास हो। छठा, जब संरचनात्मक परिवर्तन की आवश्यकता होती है तो औद्योगिक नीति उस प्रक्रिया को सुविधाजनक बना सकती है, बदलाव को रोक देगी जो सामाजिक रूप से तो लाभप्रद है, परंतु वह स्वयं की परिसंपत्ति को निरूपित कर देगी। पूर्वी एशियाई राष्ट्रों ने इस तरह की कंपनियों को संरचनात्मक बदलाव को कम कर दिया है। इस तरह के प्रतिरोध को सीमित करने के लिए प्रतिस्पर्धी फर्मों और नुकसान वाले कार्यक्रमों के मध्य क्रमबद्ध क्षमता परिमार्जन जैसे कदम उठाने होंगे और अंततः विनिर्माण रोजगार के अवसरों को पैदा करेगा। रोजगार में इसकी हिस्सेदारी 2012 से 2016 तक 12.8% से गिरकर 11.5% रह गई है। दुर्भाग्यवश भारत, लैटिन अमेरिका और उप सहारा अफ्रीका के उदाहरणों के साथ रूढ़िवादी प्रतिमान के बढ़ते प्रभुत्व के बाद 1980 के दशक की शुरुआत से औद्योगिक नीति की संभावित भूमिका पूर्वी एशिया के बाहर और विकासशील देशों में लगातार कम रही है।
एशियाई कहानी क्या है, आइए देखते हैं। पूर्वी एशियाई चमत्कार बहुत कुछ निर्यात आधारित विनिर्माण पर आधारित था। कृषि द्वारा जारी अधिशेष श्रम को रोजगार देता है। इससे मजदूरी बढ़ेगी और गरीबी को तेजी से कम किया जा सकता है। यह परिणाम एक नियोजित रणनीति से आया है। वैश्विक मूल्य श्रृंखलाओं में पूर्वी एशियाई देशों में बढ़ती भागीदारी, निर्यात के लिए सरल प्रावधान, विनिर्मित उपभोक्ता वस्तुओं के प्रौद्योगिकी और कौशल गहन विनिर्माण से परे होना औद्योगिक नीति के लिए एक स्वामित्व आधार है। विनिर्माण के निर्यात को एक औद्योगिक नीति के लिए और औचित्यपूर्ण होना चाहिए, भले ही भारत को मेक फॉर इंडिया पर अधिक ध्यान केंद्रित करना हो। 2014 से 2018 तक माल निर्यात में डॉलर के संदर्भ में गिरावट देखा गया है। आईटी सेक्टर से क्या सबक लिए जाने की आवश्यकता है, आइए जानते हैं। यदि सबूत की अभी भी आवश्यकता है कि भारत में विनिर्माण विकास के लिए राज्य की भूमिका होगी, तो भारत के आईटी उद्योग की सफलता की कहानी में राज्य की भूमिका को देखा जाना चाहिए। सरकार ने आईटी सॉफ्टवेयर पार्कों के लिए उच्च गति की इंटरनेट कनेक्टिविटी बनाने में निवेश किया, जिससे भारतीय आईटी उद्योग का अमेरिकी बाजार में एकीकरण हो सके। दूसरा, सरकार ने आईटी उद्योग को हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों को शुल्क मुक्त आयात करने की अनुमति दी। आईटी क्षेत्र को तकनीकी शिक्षा, सार्वजनिक निवेश, कम लागत, उच्च मूल्य वाली मानव पूंजी का लाभ मिला है। इसके बिना आईटी सफलता की कहानी पूर्ण नहीं होती है। औद्योगिक नीति की संभावनाओं पर आने वाली नई सरकार जल्द ही कुछ सकारात्मक पहल कर सकती है। आइए लेख से संबंधित मुख्य परीक्षा का प्रश्न क्या है देखते हैं। मेक इन इंडिया पहल तथा निर्यात को बढ़ावा देने के लिए आर्थिक सुधारों को महत्व दिया जा रहा है। उपर्युक्त संदर्भ में औद्योगिक नीतियों की समीक्षा की आवश्यकता पर चर्चा कीजिए। हमें उम्मीद है हमारा यह प्रयास आपकी विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में मददगार साबित होगा। हम इस तरह के टॉपिक भविष्य में भी लाते रहेंगे। Nirman IAS YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।